स्वागत है आपका Public Vaani पर। कल Patna highcourt में नगर निकाय चुनाव आरक्षण मामले पर सरकार द्वारा दायर पुनर्विचार याचिका पर सुनवाई हुई है, जिसमें कल Patna highcourt ने सरकार को सशर्त चुनाव कराने की मंजूरी दी है। सरकार ने कहा है कि एक डेडिकेटेड कमीशन बनाया जाए, जिसके बाद सरकार ने रातों रात एक डेडिकेटेड कमीशन बना दिया है। तो चलिए खबर को विस्तार से जानते हैं। नगर निकाय चुनाव आरक्षण मामले में दायर पुनर्विचार याचिका को राज्य सरकार ने वापस ले लिया है। साथ ही सरकार ने कोर्ट में कहा है कि अति पिछड़ा वर्ग आयोग यानी ईबीसी आयोग को राजनीतिक पिछड़ीपन के अध्ययन के लिए समर्पित आयोग का दर्जा दे दिया गया है। इसके सदस्यों के रिक्त पदों पर नियुक्ति कर दी गई है। जदयू नेता प्रोफेसर नवीन आर्य अति पिछड़े वर्गों के लिए बने राज्य आयोग के अध्यक्ष बनाए गए हैं। सामान्य प्रशासन विभाग ने इस संबंध में जानकारी दी है। Patna highcourt के निर्देश के बाद आयोग गठित किया गया है। बता दें कि राज्य सरकार ने पहले कहा था कि सुप्रीम कोर्ट में अपील करेंगे, लेकिन हाई कोर्ट में पुनर्विचार याचिका दाखिल कर दी। फिर सुनवाई हुई तो आयोग बनाने की बात कहकर अर्जी वापस ले ली। बुधवार को मुख्य न्यायाधीश संजय करोल तथा एस कुमार की खंडपीठ ने सरकार की ओर से दायर सभी पुनर्विचार अर्जी पर सुनवाई की। कोर्ट में चली लंबी सुनवाई के बाद शाम में राज्य सरकार ने दायर सभी पुनर्विचार अर्जी को वापस लेने का अनुरोध कोर्ट से किया। कोर्ट ने सरकार के अनुरोध को मंजूर करते हुए सभी पुनर्विचार अर्जी को निष्पादित करते हुए स्पष्ट किया कि समर्पित आयोग की रिपोर्ट मिलने के बाद राज्य निर्वाचन आयोग चुनाव में आरक्षण का लाभ देते हुए चुनाव संपन्न करा ले। नगर निकाय आरक्षण मामले में सुनवाई के दौरान नगर विकास एवं आवास विभाग के प्रधान सचिव आनंद किशोर कोर्ट में उपस्थित रहे। आयोग की घोषणा के बाद नगर निकाय चुनाव जल्द होने के आसार बढ़ गए हैं। सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के अनुसार ट्रिपल टी के टेस्ट के पहले चरण में आयोग का गठन कर राजनीतिक पिछड़ेपन का अध्ययन कराना है। इस तरह उम्मीद है कि दिसंबर तक नगर निकाय का चुनाव हो जाएगा। नियमानुसार चुनाव की अधिसूचना जारी होने के छह माह के भीतर चुनाव संपन्न करा लेना है। ऐसे में 31 दिसंबर से पहले चुनाव संभावित हैं। राज्य सरकार की ओर से सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट विकास सिंह, मनीष सिंह तथा महाधिवक्ता ललित किशोर ने पक्ष रखा। वहीं राज्य निर्वाचन आयोग की ओर से सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट दिनेश द्विवेदी ने पक्ष रखा। अधिवक्ताओं ने कोर्ट को बताया कि सरकार राजनीतिक पिछड़ेपन का अध्ययन कराने के लिए वर्ष 2006 में अत्यंत पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किया था। उनका कहना था कि हाल के दिनों में सुप्रीम कोर्ट के फैसले के आलोक में अति पिछड़ा वर्ग आयोग को ही एक समर्पित आयोग का दर्जा दिया गया है। इसके रिक्त पदों पर नियुक्ति कर दी गई है। समर्पित आयोग को ईबीसी के राजनीतिक पिछड़ेपन को देख रिपोर्ट तैयार कर सरकार को देने का निर्देश दिया गया है। सरकार का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने से पहले राज्य सरकार ने ईबीसी को आरक्षण देने के लिए मुंगेरी लाल कमीशन का गठन किया था। मुंगेरी लाल कमीशन की रिपोर्ट को सरकार ने मंजूर किया था। इसी के आधार पर ईबीसी को आरक्षण देते हुए पंचायत और नगर निकाय चुनाव कराए गए थे। समर्पित आयोग की रिपोर्ट प्राप्त होते ही राज्य निर्वाचन आयोग नगर निकाय चुनाव में ईबीसी को आरक्षण देते हुए चुनाव संपन्न कराएगा। गौरतलब है कि गत 4 अक्टूबर को Patna highcourt ने नगर निकाय चुनाव में ओबीसी ईबीसी को दिए गए आरक्षण को गैर कानूनी करार देते हुए आरक्षित सीट को अनारक्षित मान चुनाव कराने का आदेश दिया था। नगर निकाय चुनाव दो चरणों में होना था। पहले चरण का चुनाव 10 अक्टूबर को तो दूसरे चरण का चुनाव 20 अक्टूबर को होना था। हाईकोर्ट के आदेश के बाद राज्य निर्वाचन आयोग ने नगर निकाय चुनाव को स्थगित कर दिया था। तो इसी के साथ अब ये हम मान सकते हैं कि बिहार में नगर निकाय चुनाव जो है वो दिसंबर के महीने तक जो है हो सकता है। आप क्या सोचते हैं इस पूरे मसले पर? अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखिएगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।